ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शशिकांत यादव। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री ने प्रदेश में कोरोना संक्रमण के कारण हो रही मृत्यु पर जताई चिंता, प्रत्येक मौत का ऑडिट करने के दिए निर्देश। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए बढ़ाई जा रही है जांचों की संख्या। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के पांचवें संस्करण में भाग लेने की अंतिम तिथि सत्ताईस जनवरी तक बढ़ाई गई और प्रदेश में अगले अड़तालीस घंटों के दौरान तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना। कल सरगुजा और बिलासपुर संभाग के कुछ स्थानों में हो सकती है हल्की बारिश। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में कोरोना संक्रमण के कारण हो रही मृत्यु पर चिंता जताई है। उन्होंने स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख सचिव को कोरोना मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण होने वाली प्रत्येक मौतों का ऑडिट किया जाए। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य विभाग और कलेक्टरों को भी कोविड की स्थिति पर निगरानी रखने को कहा है। इस बीच कोरोना संक्रमण से कल प्रदेश में पंद्रह लोगों की मृत्यु हुई है। प्रदेश में कल बावन हजार चार सौ ग्यारह सैंपलों की जांच में कोरोना संक्रमण के पांच हजार छह सौ उनचास नए मामले सामने आए हैं। इनमें रायपुर जिले में सबसे अधिक एक हजार चार सौ बयालीस मरीज मिले हैं। इस समय प्रदेशभर में इकतीस हजार सात सौ से अधिक मरीजों का विभिन्न अस्पतालों या होम आइसोलेशन में इलाज चल रहा है। उधर सुकमा जिले के जगरगुंडा इलाके में धारा एक का उल्लंघन करने वाले नौ में से चार लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। एहतियात के तौर पर इन सभी को जिला अस्पताल के कोविड केयर वार्ड में क्वारेंटाइन कर दिया गया है। इधर कोविड के बढ़ते मामलों के मद्देनजर धमतरी कलेक्टर ने विवाह और अंत्येष्टि कार्यक्रमों की भी प्रशासन से अनुमति लेना अनिवार्य कर दिया है। इसके अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी को अधिकृत किया गया है। इस बीच कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए जिला प्रशासन के साथ ही विभिन्न सामाजिक संस्थाओं और जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में छत्तीसगढ़ चेंबर ऑफ कॉमर्स के पदाधिकारियों के साथ ही एनजीओ हम कोशिश करेंगे और सरस गुलाब फाउंडेशन संस्था के वॉलंटियर्स ने रायपुर के कपड़ा मार्केट पंडरी में नो मास्क नो सेल का संदेश देते हुए जन जागरूकता अभियान चलाया। साथ ही मास्क का वितरण भी किया गया। वहीं रायपुर के अग्रसेन महाविद्यालय और एनएसएस कैडेट के संयुक्त तत्वावधान में भी शहर के विभिन्न स्थानों पर नुक्कड़ नाटक के जरिए कोरोना से बचाव का संदेश दिया गया। इस दौरान युवाओं ने लोगों से मास्क लगाने और टीके की दोनों डोज लगवाने की अपील की। इसी तरह रायपुर के साइंस कॉलेज में बनाए गए टीकाकरण केन्द्र में रायपुर कोविड अवेंजर्स की टीम ने दो डोज जिंदगी के नारे के साथ जागरूकता अभियान चलाया। इस दौरान लोगों को मास्क, चॉकलेट और धन्यवाद कार्ड देकर प्रोत्साहित किया गया।
प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए जांच की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है। बीते सप्ताह चौदह से बीस जनवरी के बीच करीब तीन लाख पैंतालीस हजार सैंपलों की जांच की गई। प्रदेश में अभी प्रतिदिन औसतन उनचास हजार से अधिक सैंपलों की जांच की जा रही है, जबकि पिछले महीने के अंतिम सप्ताह में यह संख्या लगभग बीस हजार थी। गौरतलब है कि स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण के लिए स्वास्थ्य विभाग को प्रतिदिन ज्यादा से ज्यादा संख्या में सैंपलों की जांच के निर्देश दिए हैं। पत्र सूचना कार्यालय और प्रादेशिक लोक संपर्क कार्यालय रायपुर के संयुक्त तत्वावधान में क्षेत्रीय लोक संपर्क कार्यालय बिलासपुर के सहयोग से आज वैक्सीनेशन व कोविड अनुरूप व्यवहार को हां बोल विषय पर वेबिनार का आयोजन किया गया। इसमें नेहरू युवा केंद्र और राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवक, गैर सरकारी संगठनों के कार्यकर्ता, कलाकार और विद्यार्थी शामिल हुए। वेबिनार में कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण के लिए टीकाकरण कराने और कोविड अनुकूल व्यवहार पर जोर दिया गया। वहीं क्षेत्रीय लोक संपर्क कार्यालय कांकेर द्वारा कोरोना संक्रमण और टीकाकरण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए जागरूकता रथ निकाला जा रहा है। इस रथ को कांकेर के सिविल सर्जन प्रभारी डॉक्टर आर सी ठाकुर ने झंडी दिखाकर रवाना किया। यह जागरूकता रथ अगले सात दिनों तक कांकेर के शहरी इलाके का भ्रमण करेगा। इस बीच जशपुर जिला प्रशासन, यूनिसेफ और राष्ट्रीय सेवा योजना के संयुक्त तत्वावधान में कलेक्टोरेट परिसर में कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से रोको और टोको अभियान की शुरूआत की गई। आज नई दिल्ली स्थित इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति की लौ को राष्ट्रीय समर स्मारक की ज्योति की लौ के साथ मिलाया गया। इस अवसर पर आयोजित समारोह की अध्यक्षता एकीकृत रक्षा स्टाफ प्रमुख राधाकृष्णा ने की। ब्रिटिश शासन के दौरान विश्व युद्ध में प्राणों की आहुति देने वाले सत्तर हजार सैनिकों के सम्मान में इंडिया गेट का निर्माण किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद अमर जवान ज्योति स्थापित की गई थी। लंबी प्रतीक्षा के बाद इंडिया गेट परिसर में राष्ट्रीय समर स्मारक का निर्माण किया गया और फरवरी 2019 में इसका उद्घाटन किया गया था। इससे पहले सरकार ने सरकारी सूत्रों के अनुसार अमर जवान ज्योति के बारे में फैल रही भ्रामक सूचनाओं पर स्पष्टीकरण दिया। अमर जवान ज्योति बुझाई नहीं जा रही है, इसे राष्ट्रीय समर स्मारक पर प्रज्वलित ज्योति के साथ मिलाई जा रही है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। श्रोताओं, आजादी के अमृत महोत्सव के तहत प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी रायपुर द्वारा आयोजित किए जा रहे प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम की श्रृंखला के तहत आज की कड़ी का प्रश्न पूछने से पहले हम यह बताना चाहेंगे कि श्रोताओं को एसएमएस या ईमेल के जरिए अपने जवाब के साथ अपना नाम एवं पता भी भेजना अनिवार्य है। जिस प्रतिभागी का जवाब बिना नाम अथवा पते के प्राप्त होगा, उसके जवाब को स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो श्रोताओं, आज का प्रश्न है, राजनांदगांव जिले में हुए बदरा टोला जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किस आदिवासी नेता ने किया था? प्रश्न एक बार फिर सुन लें। राजनांदगांव जिले में हुए बदरा टोला जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किस आदिवासी नेता ने किया था? आप अपने जवाब ईमेल अथवा एसएमएस के जरिए भेज सकते हैं। ये जवाब email ID R A I P U R S A W A L at the rate Gmail dot com पर अथवा फोन नंबर नौ चार दो चार दो शून्य आठ एक आठ दो पर एसएमएस के जरिए भेज सकते हैं। श्रोताओं को सिर्फ एसएमएस या ईमेल के जरिए ही जवाब भेजने हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से नहीं। जिस श्रोता का सबसे पहले सही जवाब प्राप्त होगा उसे विजेता माना जाएगा और उसके नाम की घोषणा कल प्रसारित होने वाले प्रादेशिक हिन्दी समाचार बुलेटिन में की जाएगी। साथ ही उसे प्रादेशिक समाचार एकांश की ओर से डिजिटल प्रमाण पत्र भी जारी किया जाएगा। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के पांचवें संस्करण में भाग लेने की अंतिम तिथि 27 जनवरी तक बढ़ा दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस अनूठे परीक्षा पे कार्यक्रम की चर्चा की परिकल्पना की है। इसमें देश विदेश के विद्यार्थी, माता पिता, अभिभावक और शिक्षक उनके साथ बातचीत कर सकते हैं। शिक्षा मंत्रालय ने बताया है कि इस कार्यक्रम का आयोजन पिछले वर्ष की तरह ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों का चयन ऑनलाइन प्रतियोगिता के माध्यम से किया जाएगा। छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल द्वारा महिला और बाल विकास विभाग के अंतर्गत पर्यवेक्षक के पदों के लिए खुली सीधी भर्ती और परिसीमित सीधी भर्ती परीक्षा तेईस जनवरी को दो पालियों में आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा में अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होने के कारण परीक्षा केन्द्रों की संख्या में वृद्धि की गई है। कोविड संक्रमित अभ्यर्थी कोविड सेंटर में परीक्षा दे सकेंगे। इसके लिए अभ्यर्थी को एक दिन पहले जिला नोडल अधिकारी या जिला समन्वयक को सूचना देनी होगी। इस बीच छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ने सहायक संचालक कृषि के 25 पदों की भर्ती के लिए लिखित और लिखित परीक्षा और साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर संशोधित चयन सूची और अनुपूरक सूची जारी कर दी है। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में अगले 48 घंटों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी होने की संभावना है, जबकि अधिकतम तापमान में कल एक से दो डिग्री की बढ़ोतरी हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार कल प्रदेश के उत्तरी भाग में आंशिक रूप से बादल छाए रहने के आसार हैं। वहीं सरगुजा और बिलासपुर संभाग के एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने अथवा गरज चमक के साथ आकाशीय बिजली गिरने की संभावना है। इसके अलावा तेईस जनवरी को बिलासपुर और सरगुजा संभाग के कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि होने की चेतावनी भी दी गई है। वहीं दुर्ग, रायपुर और बस्तर संभाग के उत्तरी इलाकों में हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना जताई गई है। और अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में।
उच्चतम न्यायालय ने चिकित्सा पाठ्यक्रमों के लिए राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा नीट में अखिल भारतीय कोटा सीटों में अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के लिए आरक्षण की संवैधानिक वैधता को बरकरार रखा है। न्यायालय ने कहा है कि खुली प्रतियोगी परीक्षाओं में आरक्षण योग्यता में बाधक नहीं है। राज्य सरकार ने आईएएस मनिंदर कौर द्विवेदी को स्वास्थ्य विभाग का प्रमुख सचिव बनाया है। राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ राज्य हज समिति के गठन की अधिसूचना जारी कर दी है। इसके अनुसार समिति के पदेन सदस्यों को छोड़कर अन्य सदस्यों का कार्यकाल राजपत्र में प्रकाशन की तिथि से तीन वर्ष होगा। राजनांदगांव जिले के बांकल गांव में शिवनाथ नदी की धार को रोककर रेत उत्खनन किए जाने के मामले की जांच के लिए जिला प्रशासन ने चार प्रमुख विभागों की उच्च स्तरीय संयुक्त समिति गठित की है। सुकमा जिले में सक्रिय एक महिला सहित दो माओवादियों ने आज तेलंगाना के कोत्तागुड़म पुलिस अधीक्षक के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। कोंडागांव के जिला शिक्षा अधिकारी को कार्य में लापरवाही बरतने के आरोप में निलंबित कर दिया गया है। और कोरबा जिले में हरदी बाजार तरदा बाईपास के लिए जमीन अधिग्रहण के मामले में गड़बड़ी करने वालों पर आपराधिक प्रकरण दर्ज किया जाएगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री ने प्रदेश में कोरोना संक्रमण के कारण हो रही मृत्यु पर जताई चिंता, प्रत्येक मौत का ऑडिट करने के दिए निर्देश। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए बढ़ाई जा रही है जांचों की संख्या। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के पांचवें संस्करण में भाग लेने की अंतिम तिथि सत्ताईस जनवरी तक बढ़ाई गई और प्रदेश में अगले अड़तालीस घंटों के दौरान तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना, कल सरगुजा और बिलासपुर संभाग के कुछ स्थानों में हो सकती है हल्की बारिश। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।